जय श्री महाकाल दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपने जिस महीने में आपने जन्म लिया है उससे आपकी personality पर क्या प्रभाव पड़ता है। आपको बहुत ज़्यादा रिलेटेबल ये वीडियो लगने वाली है क्योंकि काफ़ी सारे लोगों पर मैंने ये ट्राई किया, उसके बाद जाकर फाइनली ये वीडियो बना रहा हूँ। जनवरी से लेकर दिसंबर तक हर एक महीने के व्यक्ति के बारे में हम यहाँ पर जानने की कोशिश करेंगे। असल में आपकी फुल डिटेल तो आपकी कुंडली और आपके डेट ऑफ बर्थ से पता लगती है, लेकिन आपका birth month भी बहुत ज़्यादा एक्यूरेसी के साथ आपको आंसर दे सकता है। आपको बस इतना याद रखना है कि आपका जनवरी में, फरवरी में या किस मंथ में आपका जन्म हुआ है। आप ज़्यादा वक्त नहीं लेंगे, शुरू करते हैं। और इसके साथ मैं आपको एक और बात कहना चाहता हूँ कि आपको जो भी मैं आपका मंथ का बता रहा हूँ, जो भी आप रिलेट कर पाओ तो उसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि किस मंथ से आप रिलेट कर पा रहे हो, और जो भी आपको पॉइंट अच्छा लग रहा है सो प्लीज़ बताइए कमेंट बॉक्स में। इसी के साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। सो आइए जानते हैं, बात करते हैं जनवरी के बारे में। जिन भी लोगों का जन्म जनवरी में होता है, ज़्यादातर ऐसे लोग बड़े अट्रैक्टिव होते हैं, बहुत चीयरफुल होते हैं, कम इन कंपोस्ट मिलते हैं, एम्बिशियस होते हैं बहुत ज़्यादा, क्योंकि ये नंबर वन रूल इस बर्थ को यानी कि इस मंथ को नंबर वन रूल करता है। ऐसे लोग बहुत कड़ी मेहनत पर बिलीव करते हैं क्योंकि they think कि कोई भी काम करे मुझे एक किंग की तरह इसे रूल करना है, चाहे मैं जॉब करूं, चाहे बिजनेस करूं, चाहे किसी रिलेशनशिप में ही क्यों ना हूं, मेरी अथॉरिटी, मेरा डोमिनेंस उस इंसान पर होना चाहिए, यानी कि उस रिलेशनशिप में होना चाहिए। यह लोग जब बात करते हैं, जब चलते हैं तो इनके अंदर एक अलग सा अट्रैक्शन होता है। इनकी बातों इनकी बातों करने में भी एक, यानी कि इनकी बात करने में भी एक अलग सा ही चार्म होता है। बहुत ही अट्रैक्टिव होते हैं ये लोग। इनके चलने में ही इनका चार्म का पता लग जाता है। फर्स्ट इंप्रेशन से कई सारे लोग आपको एरोगेंट यानी कि घमंडी, ईगोस्टिक समझ सकते हैं। यानी कि कोई भी व्यक्ति आपको पहली बार ही देखेगा या फर्स्ट इंप्रेशन में आपको कोई भी घमंडी या ईगोस्टिक समझेगा, क्योंकि आपकी एक आदत है, जब आप किसी व्यक्ति को नहीं जानते हो तो इतनी जल्दी आप ओपन नहीं होते हो। आप ऐसे हाथ बंद करके खड़े हो सकते हो, थोड़ा सा आप शांत रहोगे, एक शील्ड में रहोगे। लेकिन जैसे ही किसी व्यक्ति के साथ आपकी दोस्ती थोड़ी बहुत बढ़ने लग जाती है, आप बिल्कुल खुल जाते हो, बहुत अच्छे हंसमुख फ्रेंड बन जाते हो। इस वजह से क्या होता है कि <coughs> जो व्यक्ति आपको जान नहीं रहा, दूर से देख रहा है, यानी कि जो व्यक्ति आपको दूर से देख रहा है, जो व्यक्ति आपको फर्स्ट टाइम देख रहा है, तो वो सोचेगा यार यह तो बहुत ही एरोगेंट है, बहुत ही ईगोस्टिक है, अपने आप में रहता है। लेकिन जो वही व्यक्ति आपको जानने लगेगा या आपसे फ्रेंडशिप कर लेगा, दोस्ती कर लेगा, उसका यह पूरा जो वर्चुअल उसने सोच रखा था उसके बारे में यह भ्रम उसका टूट जाता है। एक्चुअली में ऐसे लोग आपको ज़्यादातर मददगार मिलेंगे, या इसे आप अगर आप इनसे मदद मांगेंगे तो बहुत हेल्पिंग नेचर के होते हैं, यानी कि हेल्प कर देते हैं, भले पैसे से मदद ना करें, क्योंकि ये सोचते हैं कि अगर मैंने पैसे का लेन देन किया तो कहीं ना कहीं रास्ता खराब हो जाएगा। इसीलिए ज़्यादातर मदद ये एक ओरिजिनल सच्ची यूनिक एडवाइस देकर करते हैं। जनवरी में पैदा हुए लोग, यानी कि जनवरी में पैदा हुए लोगों के पास यह देखा गया कि उनके अगर उनसे अगर एडवाइस, उनकी एडवाइस, उनकी सलाह माँगता है तो व्यक्ति उसका फ़ायदा होता है। यह लोग अपनी प्रॉब्लम दूसरों के साथ कभी नहीं शेयर करते, क्योंकि ये नहीं चाहते कि आपको उनकी कोई भी, आपको यानी कि उनका कोई भी पता चले, या ये नहीं चाहते कि उनकी कोई भी प्रॉब्लम पर हंसे, तो उनके मन में ये ख्याल चलता ही रहता है, या तो ये मुझे समझेगा नहीं, या फिर समझेगा तो खुशी होगी कि मैं प्रॉब्लम में हूँ। इसीलिए ये सारी प्रॉब्लम बहुत जल्दी नहीं बताते, क्योंकि मैंने कहा था थोड़ा सा अजीब और साथ ही शहंशाह वाली इनकी personality होती है, राजा होते हैं, इनको राजे की तरह रहना बहुत अच्छा लगता है। बस यही बात है उनके मन में चलती रहती है। सामने वाले पर्सन को पहचानने की कला इनमें खूब होती है, बातों बातों में या फिर फेशियल स्ट्रक्चर से, इंट्यूशन से सामने वाले के बारे में पता लग जाता है। जिनका भी जनवरी में अब जन्म हुआ है तो कुल मिलाकर ये थोड़े से एरोगेंट होते हैं, दिल के अच्छे होते हैं, हेल्पिंग होते हैं, थोड़े ईगोस्टिक होते हैं। सो, ये लोग अच्छे होते हैं, किसी से बातें शेयर करना पसंद नहीं करते। अगर आप लोग जनवरी के आपने इन सभी बातों से रिलेट किया तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करके बताइए। इसके बाद बात करते हैं बात करते हैं जिन लोगों का जन्म फरवरी मंथ में हुआ, काफ़ी इनोसेंट होंगे, बहुत अच्छे लिसनर होंगे। ये लोग फाइनेंशियली मैनेजमेंट में भी थोड़े वीक होते हैं। ये लोग अपनी वाणी से दूसरों का दिल कैसे जीतना ये बखूबी जानते हैं। हालाँकि अपने काम को लेकर थोड़े से कम पैशनेट होते हैं, और अगर उनके काम में प्रेशर है, अगर उनके काम में टारगेट वगैरह है तो यह ज़्यादा उस का, ज़्यादातर उस काम से हट जाते हैं, क्योंकि फरवरी का यह महीना नंबर दो से रूल होता है। नंबर दो रिप्रेजेंटिंग मून को करता है, एक शीतलता का प्लेनेट है मून। जितना भी काम कंपोज और पीसफुल माहौल उनके आसपास रहेगा, उतना ही ज़्यादा ये लोग बेहतर परफॉर्म करते हैं। ये लोग दूसरों की हेल्प करने में भी बहुत ज़्यादा आगे रहते हैं। अगर आपको इन्हें दोस्त बना लिया, और ये एक अच्छे दोस्त होते हैं। इसी के साथ अच्छे दोस्त से एक बात याद है, फरवरी से अगर आपका जन्म होता है तो ना तो बहुत जल्दी फ्रेंडशिप भी करते हैं, यानी कि जिनका भी फरवरी में मंथ है ये बहुत जल्दी फ्रेंडशिप नहीं करते, और स्पेशली अगर फीमेल है तो बहुत ज़्यादा जल्दी फ्रेंडशिप नहीं करेंगे, जानेंगे परखेंगे।
उनको यानी कि अच्छी तरह उनको परखेंगे, उसके बाद लोगों के साथ आपका व्यवहार देखेंगे, तब जाकर आपको अपना दोस्त बनने के लिए मंजूरी मिलेगी या मंजूरी देंगे। और एक बार अगर आप इनके दोस्त बन गए तो फिर अगर आपको कोई हेल्प चाहिए, आप किसी प्रॉब्लम में आने वाले हो, तो यह आगे खड़े हो जाते हैं। ऐसे लोगों का मैंने बहुत क्रिएटिव, बहुत चुलबुला और इधर उधर फुदकता हुआ, यानी कि चुलबुले होते हैं, बहुत हंसी मजाक करने वाले होते हैं, यानी कि चंचल स्वभाव के होते हैं। यूजुअली नंबर दो चंद्रमा का अंक है, तो ऐसे लोग सुंदर या फिर गोरे रंग के भी देखने को मिलते हैं। पर यह हर बार यह भी ज़रूरी नहीं है कि आमतौर पर ऐसी बातें देखी जाती है। दस में से छः लोगों के साथ ऐसी चीज़ें रिलेट करने को मिलती हैं। सो, अगर आपको मेरा फरवरी का एनालिसिस सही लग रहा है, जो भी मैंने बातें बताई आप उससे रिलेट कर पा रहे हो, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिए। अब बात करते हैं जिन लोगों का जन्म मार्च यानी कि मार्च में हुआ है। इनकी इमेजिनेशन पावर बहुत गजब की होती है, ट्रैवल करने का बहुत मन होता है, एक्सप्लोरर होते हैं, अकेले भी घूमने का अगर मौका मिलता है तो चले जाते हैं। इनका फ्रेंड सर्कल छोटा होता है, आमतौर पर जो बचपन में दोस्त बन गए बस वह बन गए, बाकी लोगों के साथ ये भले हंस खेल ले, कूद ले या झूम ले या फिर कहीं भी घूम ले, ये ज़्यादातर अपने बचपन के दोस्तों के साथ ही अपने दिल की बातें शेयर करते हैं। थोड़े से टॉकेटिव होते हैं, यानी कि थोड़े से बोलने वाले ज़्यादा मिल सकते हैं, आपके थोड़े से बातचीत करने वाले मिल सकते हैं। अपना मजाक उड़ाकर दूसरों के चेहरे पर हंसी लाने वाला भी इनका स्वभाव होता है। दोस्ती और रिश्ते को निभाने में सबसे आगे होते हैं। थोड़ा डिसिप्लिन भी इनके अंदर आ जाता है। अपने परिवार से बहुत ज़्यादा अटैच होते हैं। ऐसे लोग उनके कई सारे, यानी कि ऐसे लोग अगर आप ध्यान दें तो आपको देखें तो ये अपने कॉलेज के फ्रेंड के साथ अलग है और स्कूल के फ्रेंड के साथ अलग है। अपने कलीग्स के साथ ये कुछ अलग के अलग तरह से बर्ताव करेंगे। अगर दो अलग दुनिया के लोग मिल जाए, स्कूल वाला फ्रेंड हो, ऑफिस वाले फ्रेंड के साथ मिल जाए, तो दोनों कहेंगे भाई यार क्या वही आदमी है जिसको हम दोनों जानते हैं। इस तरह का बिहेवियर इनको हो सकता है। यारों के यार होंगे, मिलनसार होंगे, बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल भी होते हैं। अपने आप को आगे बढ़ाने के लिए बंद कमरे में काम करने वाले हैं। दुनिया को लग सकता है कि क्या हंस रहे हैं, इनको अपने काम पर कोई ध्यान नहीं, बट ऐसा नहीं होता। यह अकेले में मेहनत करते हैं, चुपचाप साइलेंटली मेहनत करते हो।
और रिजल्ट भी जब आता है तो शोर इनका रिजल्ट मचा देता है, यानी इनका रिजल्ट ही शोर मचा देता है। अपने ऊपर काम करना, नॉलेज गेन करना इनका शौक होता है। नॉलेज सिर्फ अपने काम से रिलेटेड नहीं हो सकता, ये किसी आईटी इंडस्ट्री में हो, नेटवर्किंग में हो, बट नॉलेज की हर एक क्षेत्र की नॉलेज हर एक क्षेत्र की ये बटोरते रहते हैं, हर एक क्षेत्र के बारे में ज्ञान लेते रहते हैं। फोटोग्राफी हो या इंडस्ट्री में हो, इंटरनेशनल रिलेशनशिप हो, यानी कि इंटरनेशनल रिलेशनशिप शो या इस तरह की वीडियो या फिर बुक्स पढ़ते ही रहते हैं। इसलिए यह लोग अपने काम, परिवार या फिर हर एक जगह पर अपना एक अलग पहचान बनाने में भी सफल हो जाते हैं। थोड़े रिस्पॉन्सिबल से भी मिलेंगे ये आपको। उनकी दो कमियां मिलती हैं, सेविंग्स करने में बड़े बुरे होते हैं ये। दूसरा, लोग डिसीजन मेकिंग पावर भी काफ़ी देखी जाती है। सही समय पर सही फैसला लेना या सही समय पर सही जगह से निकल जाना, बट आप इन पर आंख बंद करके विश्वास कर सकते हैं या धोखा कभी नहीं देंगे, इनको आता ही नहीं। आप इन्हें किसी भी तरह के काम दे दें, इसे यह पूरा कर कर ही दम लेते हैं। और मैं बताऊं, या थोड़े सेक्रेटिवली भी होते हैं। कई सारे मिशन पर यह चलना चलते हैं या अकेले चलते हैं, यानी कि उनके आसपास वाले लोगों को पता ही नहीं लगता ये कि ये सेक्रेटिवली क्या काम कर रहे हैं। ये बहुत कुछ करते रहते हैं। यदि आप लोग मार्च के हैं, आप लोगों ने इन बातों से रिलेट किया तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करके बताएं कि इनमें से कितनी बातें आपको रिलेटेबल लगी हैं। इसके बाद बात करते हैं जिन लोगों का जन्म अप्रैल के मंथ में हुआ है। अगर आपका जन्म अप्रैल के महीने में हुआ है तो आप बहुत ब्यूटीफुल हो, बहुत चीयरफुल मिलेंगे, थोड़े से जिद्दी स्वभाव के मिलेंगे, जिद्दी शेर कह सकते हैं इनको। इनको बदलते दिनों की तरह बदल बदला नहीं करते। एक बार मंजिल पर पहुंचने की देरी है, एक बार मंजिल क्या है यह पहचानने की देरी है। अगर ये मंजिल को पहचान लेंगे तो फिर मुश्किल क्या आसान क्या, ठान लिया तो ठान लिया, इनका वो वाला स्वभाव होता है। इन इनका नेचर भी रोमांटिक होता है। ये कभी इस चीज़ को जताएंगे नहीं, उनके आसपास वाला हर व्यक्ति जान जाएगा कि भैया इनका सिस्टम चल रहा है उसके साथ, बट यह कभी सामने जाकर उसको नहीं बताएंगे। हंसते स्वभाव के मिलेंगे, गुस्सा थोड़ा इनके करीब होता है, गुस्सा थोड़ा तेज होता है, ऐसा कह सकते हैं। बड़े क्यूरियस होते हैं, इनको काफ़ी सारी चीज़ों में दिलचस्पी होती है और उसके लिए क्वेश्चंस ये हमेशा पूछते रहते हैं। अपने स्वभाव में रिजल्ट देखेंगे, यानी कि बहुत जल्दी अपने आप को बदलते नहीं हैं।
या फिर अपना जो थिंकिंग पैटर्न है, थिंकिंग प्रोसेस है, आपको भी बहुत ज़्यादा बदलते नहीं है। अगर आपको इनका कोई, आपको इनकी कोई बात समझनी है, अगर आपको इनको खुश करना है, आपको तार्किक तर्क देने पड़ेंगे, आपको लॉजिकल बातें ही करनी पड़ेंगी। आप इससे बड़ी फेथफुल या फिर हवा हवाई वाली बातें नहीं कर सकते। जल्दी ओपन नहीं होते ऐसे लोग, वक्त लगाते हैं, पर जब भी ओपन होते हैं तो ये रिलायबल फ्रेंड बन जाते हैं। इन पर आप रिप्लाई कर सकते हैं। और अगर ये आपके दोस्त हैं तो आपके मुंह पर आपकी बुराई करने में भी पीछे नहीं हटेंगे, क्योंकि यह एक नेचुरल क्रिटिक है। समझ लीजिए कि इनको अगर कोई चीज़ गलत लग रही है, तर्कसंगत नहीं लग रही, तो उसे उस पर सवाल उठाते हैं, बता देते हैं। ऐसे लोग फ्रीडम लवर होते हैं, किसी के दबाव में रहना बिल्कुल पसंद नहीं करते। वर्क लाइफ में भी अगर आप इन पर प्रेशर बनाओगे तो यह वह वहाँ पर काम नहीं कर पाएंगे और वह लोग कह, कह देंगे ठीक है, इतना प्रेशर में मैं काम नहीं कर सकता, क्योंकि मेरी क्रिएटिविटी या फिर मेरा जो पोटेंशियल है वह यहाँ पर सही से यूटिलाइज नहीं हो पा रहा। यह लोग आपको एडवेंचरस मिलेंगे, काफ़ी ज़्यादा दुख या फिर स्ट्रगल, गुस्से गुजरना, स्ट्रगल से इनको गुजरना पड़ता है लाइफ में, लेकिन मन में कभी बहुत ज़्यादा निराशा लेकर नहीं बैठते, हमेशा आगे बढ़ते रहते हैं। यह देखा गया है कि अगर आप अप्रैल बोर्न होते हैं, जो एक मास्टर प्लान आप बनाकर चल रहे हैं वह शायद सफल नहीं होता, लेकिन उससे बेहतर कुछ आपको ज़रूर मिलता है। इसके अलावा यह थोड़े से डेयरिंग भी होते हैं, थोड़े फेयरलेस होते हैं। किसी भी सिचुएशन में हो, फिर कितना भी बड़ा आदमी उनके सामने हो, डट कर उनका सामना कर लेते हैं, अपनी बात उनके मुंह पर कह देते हैं। इन्हें हमेशा लगता है कि डर के आगे जीत है। तो ये अप्रैल बोर्न यानी कि अप्रैल के महीने में जन्मे लोगों का व्यक्तित्व मेरी तरफ से आपको इसमें कितनी बातों से आप रिलेट कर पा रहे हो, सो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताइए कितनी बातों से आपने इनमें रिलेट किया। इसके बाद बात करते हैं जिन लोगों का जन्म मई के मंथ में हुआ है। ऐसे लोग बहुत ही शार्प माइंडेड होंगे, दिमाग से बड़े तेज होंगे, सीक्रेटिव हैं, बहुत टेढ़ी बुद्धि के आदमी हैं। थोड़ा सा ये अपने बारे में भी सो, सोचने वाले होते हैं और उसमें कोई बुराई नहीं है, क्योंकि मई के महीने में अक्सर सूर्य जो है वो बहुत तेज होता है, जो उनके अंदर सूर्य का प्रभाव भी रहता है, लीडरशिप क्वालिटी आ जाती है, चार लोगों को संभालने वाली एक बात इनके अंदर आ जाती है कि बड़े ठाट बाट से रहना पसंद करते हैं। अच्छे कपड़े पहनना, अच्छे परफ्यूम, अच्छे जूते, इन सब का शौक पालते हैं। इन चीज़ों में इनकी चॉइस बहुत ही कमाल की होती है। जो भी पसंद करते हैं बड़ा उम्दा पसंद करते हैं और काफ़ी ज़्यादा देखा गया कि खर्च करने से पहले ना सोचते हैं ना ही कहते हैं ज़िंदगी एक बार मिली है, दो बार क्या सोचा, यानी कि परवाह नहीं करते, कहते हैं ज़िंदगी एक बार मिली है, खर्च लो, ज़िंदगी जी लो।
ये लोग अक्सर लाइफ में लीडरशिप पोजीशन पर बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं। अगर ये किसी पोजीशन पर फंस गए हैं जहाँ पर इनका फैसला लेने की इजाज़त नहीं है, ये वहाँ पर घुटन महसूस करेंगे। मन में तीव्र इच्छा होती है अपना खुद का कोई व्यापार करना, खुद का कोई काम करना। सो, अगर आप लोग इस मई के मंथ से रिलेट कर पा रहे हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिए। इसके बाद बात करते हैं जिन लोगों का जन्म जून के मंथ में हुआ। जून के महीने में जन्मे लोग जिद्दी होंगे, जंगली शेर हैं या दिल वाले लोग होते हैं, डोमिनेंट personality वाले होते हैं, हार्ड वर्किंग होते हैं, कभी-कभी थोड़े इरिटेट भी जल्दी हो जाते हैं। इरिटेशन इनको बहुत जल्दी हो जाता है। जब इरिटेशन हो जाता है तब ये थोड़े से ऐसे हो जाते हैं, यानी कि थोड़े सैड साइड मतलब हो जाते हैं, यानी कि सैड हो जाते हैं। सैड सॉन्ग सुनना इनको पसंद हो जाता है उस टाइम पीरियड में। इस तरह का बिहेवियर हो जाता है। वेरी वेरी हार्ड वर्किंग हो जाते हैं। जैसा मैंने आपको पहले बताया, बहुत कम उम्र में यह देखने को मिल सकता है कि ऐसे लोग कुछ बेहतर कर रहे हैं, बाकी के लोगों से कुछ नया कर रहे हैं और रिस्क ले रहे हैं। उनके बारे में एक मिसकंसेप्शन भी है कि लोग इनके बारे में एक चीज़ गलत सोचते हैं, और यह है कि बहुत ज़्यादा इनोसेंट, बहुत ज़्यादा दयालु है ना ये रूडलेस होते हैं। ये इनोसेंट या दयालु होने का नाटक दुनिया के सामने कर सकते हैं और यह अंदर से बहुत ज़्यादा चतुर या चालाक भी होते हैं, और होना भी चाहिए। कलयुग की दुनिया, यहाँ पर चतुर चालाक लोग ही कामयाब होते हैं। अगर यह है तो आप बचे रहेंगे। इनोसेंट लोगों के साथ काफ़ी प्रॉब्लम देखने को मिलती है। जो जून में पैदा हुए लोगों के साथ मैंने ये देखा है कि यह ना अपने का, काम जब इनको कोई ज़रूरत पड़ती है, उनको पता है कि सामने वाले व्यक्ति से मेरा यह काम निकल सकता है, तो इसमें ये हेजिटेट नहीं करते। यह सामने वाले व्यक्ति से जाएंगे, हेल्प मांगेंगे। और अगर सामने वाले व्यक्ति यह सोचते हैं कि मेरे ऊपर कर्ज चढ़ रहा है इसलिए मेरी मदद करिए, मेरे ऊपर कर्ज चढ़ गया और मुझे इस कर्ज को हटाना है, यानी कि बदले में मैं बहुत ज़्यादा लोगों की हेल्प करते इन मैंने बहुत ज़्यादा लोगों की हेल्प करते हुए भी कई बार इनको देखा, तो अपना नुकसान भी ये हेल्प करते करते कई बार ये लोग कर लेते हैं। लोगों की मदद करने की इनकी आदत बन जाती है। तो यह था मेरा एनालिसिस। और अगर आप लोग जून के हैं, आपने इससे रिलेट किया तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। इसके बाद बात करते हैं जुलाई की, यानी कि जिन लोगों का जन्म जुलाई में होता है, ऐसे लोग मूडी नेचर के मिलेंगे, मिस्टीरियस होंगे, यानी कि इन लोगों को समझना हर किसी के बस की बात नहीं होगी। कभी-कभी इस, इस बात का बिहेव कर सकते हैं कि मैं थोड़ा सा पागल हूँ, थोड़ा सा साइकिल हूँ। कभी-कभी अचानक से फिर बहुत ज़्यादा इंटेलेक्चुअल भी बन जाएंगे। इनके मूड में अचानक ये फनी भी बन जाएंगे। एक्चुअल में इनका नेचर क्या है यह सिर्फ ये खुद ही जानते हैं, यानी कि मूड इनके बहुत चेंज होते हैं या सामने वाले को ये पता ही नहीं लगने देते।
बट टैलेंटेड बहुत होते हैं। अपने आप को पानी की तरह रखते हैं, यानी कि जैसा देश अपना, अपने आप को बना लेते हैं, वैसा अपने आप को बना लेते हैं। ज्ञान के बड़े प्रशंसक होते हैं, जहाँ पर ज्ञान बढ़ रहा है या कोई ज्ञान की बातें कर रहा है, उनको सुनना, उनके साथ रहना बहुत पसंद करते हैं या इनको बहुत पसंद होता है। ऐसे लोग आपके थोड़े, यानी कि ऐसे लोग थोड़े आलसी भी मिलेंगे और उतना ही ज़्यादा दिमाग ये दिमाग से तेज भी बहुत ज़्यादा मिलेंगे। ज़रूरी नहीं है कि आलसी है तो इंसान दिमाग से पैदल होगा, आलसी है बट स्मार्ट वर्क करना या स्मार्ट वर्क करने पर यकीन करते हैं, इसलिए ये लोग अपना काम वक्त पर नहीं कर पाते। स्मार्ट वर्क करने के चक्कर में, नए इतिहास के चक्कर में थोड़ा सा डिले हो जाता है, लेकिन जब भी वह काम होता है और उसे और बेहतर होता है और दोबारा फिर उन्हें इसे करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि उन्होंने उसको ऐसा सेट कर लिया है। जुलाई में पैदा हुए लोगों की अगर बात की जाए तो ऐसे लोग ना बारीकियों में ध्यान ज़्यादा देते हैं, कौन क्या कह रहा है, उसके पीछे क्या मतलब है, उसका ये सेंस इनका बचपन से ही मिला हुआ होता है। जुलाई में पैदा हुए लोगों के साथ यह भी देखने में आया है कि या देखा गया है कि यह अपने आगे लोगों की बातें सिर्फ तभी समझते हैं जब बहुत हैवी फैक्ट्स इनको दिए जाए, बहुत ज़्यादा हैवीली इनको लॉजिक दिया जाए, तभी अपने आगे किसी की सुनते हैं। इंट्यूशन पावर बहुत गजब की होती है, क्या होने वाला है उसका आभास थोड़ा सा पहले ही हो जाता है। ऐसे लोगों, ऐसे लोग ना थोड़े मल्टीप्लायर एम्पलीफायर कर लीजिए आप इनको, यानी कि अगर किसी के साथ ये जुड़ जाएंगे, फॉर एग्जांपल अगर किसी के बिजनेस पार्टनर बन गए तो उसकी काबिलियत, उसकी शक्तियों को ही और एनहांस कर देंगे। अपनी प्र, अपनी प्रेजेंस की वजह से यह एक मल्टीप्लाई, एक एम्पलीफायर है। उनके साथ अगर आप में किसी को मिले तो ज़रूर करेगा, यानी कि किसी के साथ में मिले तो मल्टीप्लायर करेंगे, यानी कि उस उनके लिए कहीं ना कहीं भाग्यशाली। तो ये था मेरा एनालिसिस जुलाई के लोगों के लिए। अगर आप लोगों ने रिलेट किया तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करके बताएं। अब बात करते हैं जिन लोगों का जन्म अगस्त के मंथ में हुआ है, क्या बड़े ही हेल्पफुल नेचर के होते हैं, आपको मिलेंगे, लेकिन इनके इन्हें झूठ झूठे लोग पसंद नहीं है या झूठ इनको बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं है। इनको अगर कोई झूठ बोल दे जरा बर्दाश्त नहीं होता। अगर आप उनके साथ रिलेशनशिप में हैं, आप अपने एक्स की, अपने पोस्ट की ज़्यादा बातें कर, करते होने लगते हैं। प्रेजेंट में बातें करो तो खुशियों की बातें करो, गम की बातें क्यों ना, क्यों कर रहे हो। ये लोग बड़े ही रिस्पॉन्सिबल नेचर के होते हैं, यानी कि ये प्रेजेंट में जीने वाले होते हैं।
लेकिन ज़्यादातर अकेला रहना पसंद करते हैं, बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ वाले जगह इनको पसंद नहीं होती। 25 साल की उम्र के बाद इनका भाग्य डेवलप होता है, यानी कि अकेले रहने वाले, जो मैंने बोला उससे पहले ही यार दोस्तों के साथ रहने में, 25 साल से पहले यार दोस्तों के साथ रहने में थोड़ी इनको खुशी मिलती है। ये लोग दूसरों के लिए बड़े लॉयल होते हैं, लेकिन कभी भी अपना गुस्सा कंट्रोल नहीं कर पाए तो शनि क्रोधी है। थोड़े टाइम के लिए गुस्सा आएगा लेकिन तेज आएगा। अगस्त में पैदा हुए लोग ज्ञान के बड़े शौकीन होते हैं, पढ़ाई के बड़े शौकीन होते हैं, मेहनती होते हैं, हर एक काम में कोई भी एक काम करेंगे उसमें अपना एक स्पेशल टच छोड़ना नहीं भूलते हैं, यानी कि कोई भी काम करें उसमें एक स्पेशल टच दे ही देते हैं। कोई भी उनके आसपास कोई काम याद करेंगे या कोई भी कहानी चलती है तो सबसे पहले इनको याद किया जाता है, उसको बुला लूँगा, अच्छा काम करता है। तो अगस्त में पैदा हुआ लोग यानी कि जिंदा दिल होते हैं, हंसमुख होते हैं, ऐसे लोग दोस्त बहुत जल्दी बना लेते हैं और दूसरे भी इनका दोस्त बनना चाहते हैं। अगस्त में पैदा हुए लोगों का एक छोटा सा एनालिसिस मेरी तरफ से, अगर आपको ये एनालिसिस सही लग रहा है या आप इनसे रिलेट कर पा रहे हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करके बताएं। इसके बाद बात करते हैं जिन लोगों का जन्म सितंबर के मंथ में हुआ, तो ऐसे लोग बहुत ही लकी होते हैं, बहुत ही हार्डवर्किंग होते हैं। इन लोगों में थोड़ा सा बचपना देखने को मिलता है, हंसना खेलना, थोड़े चुलबुले यानी कि चुटकुले करना, इस तरह की नेचर है। मैच्योरिटी लेवल थोड़ा सा कम देखा गया। कहते हैं ना दिल तो बच्चा है जी, थोड़ा कच्चा है जी, यही बात बिल्कुल इन पर स्टिक बैठती है। मैच्योरिटी लेवल थोड़ा कम होता है। इससे यह मत समझ लीजिएगा कि यह फैसला अच्छे नहीं ले पाए। ये बाहर से आपको देखने के सख्त मिलेंगे, यानी कि वैसे ये बाहर से नारियल की तरफ है, यानी कि बाहर से सख्त है, अंदर से थोड़े नरम है, अंदर से ये बहुत ही सॉफ्ट होते हैं। सबसे बड़ी क्वालिटी सितंबर में पैदा होने की वजह से है कि इनके अंदर जो आती है वो चेंज की, यानी कि चेंज को एक्सेप्ट करने की। जितनी जल्दी चेंज को एक्सेप्ट करते हैं, शायद किसी और महीने में जन्म लिया हुआ व्यक्ति एक्सेप्ट नहीं कर पाता। बहुत ही अच्छे क्विक लर्नर होते हैं, जिस वजह से ये हमेशा समय के साथ रेलिवेंट बने रहते हैं। लेकिन एक बात इनके अंदर देखी गई है कि शेयर करना बहुत पसंद नहीं करते, अब यानी कि किसी से भी कुछ शेयर करना बहुत पसंद नहीं करते। अपने आप की जो एक पर्सनल लाइफ है पर्सनल रखना चाहते हैं। खासकर इनका कोई सीक्रेट या इन्हें कोई प्रॉब्लम है तो यह बहुत जल्दी बताते नहीं हैं, अपने परिवार तक को नहीं बताते, क्योंकि उनके मन में यही चलता है ना कि ये मेरी प्रॉब्लम है, मैं अगर परिवार वालों को बताऊंगा तो यह लोग भी परेशान हो जाएंगे, तो इससे अच्छा है मैं सारी प्रॉब्लम खुद ही झेल लूँ। बहुत अच्छा मंथ माना जाता है सितंबर में बोर्न, जिनका भी जन्म सितंबर में होता है ना, बहुत ही अच्छे होते हैं लोग ये, बहुत ही चुलबुले होते हैं, क्रिएटिव होते हैं, थोड़े बातूनी भी होते हैं, मस्त मौला होते हैं ऐसे लोग। और ऐसे में ऐसे लोग काफ़ी ऊंचाइयों पर जाते हैं।
सिर्फ एक क्वालिटी की वजह से हमेशा रेलिवेंट बने रहना बहुत बड़ी क्वालिटी है। आसान शब्दों में बोल दी कि अगर जिनका भी सितंबर में बर्थ हुआ है तो ये बहुत ही भाग्यशाली होते हैं ऐसे लोग। सो अगर आप लोगों ने रिलेट किया तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिए। जो भी आपको पॉइंट अच्छा लगता है, बुरा लगता है, सो उस पर कमेंट ज़रूर करके बताएं मुझे। इसके बाद बात करते हैं जिन लोगों का जन्म अक्टूबर के मंथ में हुआ। अगर आपके जन्म अक्टूबर के महीने में हुआ तो very very intelligent and money minding, money minded. यहाँ मनी माइंडेड शब्द सुनने में आपको लग सकता है बड़ा ख़राब, बट यह बड़ी अच्छी बात है कि अगर आप मनी माइंडेड, कोई सी चीज़ दुनिया में बिना पैसे के चल नहीं रही है। ऑपोजिट जेंडर के लोग हैं वैसे बहुत जल्दी अट्रैक्ट हो जाते हैं, यानी कि अक्टूबर वालों से ऑपोजिट जेंडर के लोग बहुत जल्दी अट्रैक्ट हो जाते हैं बिकॉज इनके अंदर कुछ एक खास और हालांकि फाइनेंशियल डिसीजन में ये थोड़े से वीक होते हैं, पैसा थोड़ा लाइफ में देर से कमाना शुरू करते हैं। काफ़ी ज़्यादा हार्ड वर्क के बाद, प्रॉब्लम्स के बाद उनके जीवन में अच्छा खासा धन आता है, आगे चलकर पैसा अच्छा आना शुरू हो जाता है। जब एक बार धन आता है तो फिर आता ही रहता है, रुकता नहीं। वेरी गुड इंट्यूटिव पावर, अपनी सोचने समझने की क्षमता इनकी बहुत ही ज़्यादा होती है। लीडरशिप क्वालिटी भी इनके अंदर बहुत अच्छी देखी गई है। अक्टूबर में पैदा हुए लोग, कई सारे लोगों को कैसे ऑर्गेनाइज करना है, किस तरह से चीज़ों को एनालाइज करना है, कोई रिजल्ट पर पहुंचना है, बहुत अच्छे से जानते हैं, बहुत बखूबी जानते हैं। इनके सबकॉन्शियस माइंड में उनके काफ़ी ज़्यादा इतिहास चलते रहते हैं और सबकॉन्शियस माइंड को लेकर एक काफ़ी सदर फैसला भी अपने जीवन में लेते हैं। और ऐसे लोगों को देखा गया है कि प्यार में थोड़ा सा धोखा मिल जाता है इनको, या फिर प्यार में बहुत जल्दी पड़ते नहीं है। कुल मिलाकर जो रिलेशनशिप वाली बात है ना, उनके लिए बहुत ज़्यादा उपयुक्त नहीं है। मतलब ज़रूरी नहीं है कि आपस में लकी हो, हो भी सकते हैं, आप इसमें लकी हो भी सकते हैं। अक्टूबर का मेरा एनालिसिस आपके लिए ये था। अगर आपको इससे रिलेट कर पा रहे हैं, आपको ये एक्यूरेट लग रहा है या कुछ भी आप इससे रिलेट कर पाए हैं, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिए। इसके बाद बात करते हैं जिन लोगों का जन्म नवंबर के मंथ में हुआ है। नवंबर में जन्म हुआ तो अच्छे दिल के, यानी कि बहुत बड़े दिल के लोग होते हैं। यह लोग, यह लोगों के सिचुएशन में खुद को बैलेंस करना बखूबी जानते हैं। यह लोग जब गुस्से में होते हैं तो उसी टाइम पर कुछ भी करने के लिए तैयार हो जाते हैं। यानी कि जब भी कोई एक्सट्रीम इमोशन इनके पास आएगा, जैसे बहुत खुशी है तो कुछ भी करवा लो, बहुत गम है तो भी कुछ करवा लो, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है तो भी ये अपना बेस्ट परफॉर्मेंस देते हैं। तो यूजुअली अगर आपको बहुत ज़्यादा बेस्ट करना है किसी भी चीज़ में, तो उसी चीज़ में या उसे पर्टिकुलर टास्क में आपका एक्साइटमेंट होना बहुत ज़रूरी है। ये लोग बड़े ही सेंसिटिव नेचर के मिलेंगे और आप वादे के बड़े पक्के टाइप के होंगे, यानी कि जो वादा कर दिया उसको निभा कर रहेंगे। मतलब अगर आपने इनसे कह दिया कि चलो मिलते हैं बुधवार को या वीरवार को, किसी भी दिन आपने ऐसे बोल दिया, और अगर आप नहीं मिले तो ये बुरा मान जाएंगे, क्योंकि आपने जो वैसे भी कह दिए मान लेते हैं जल्दी। इनको लगता है कि इनसे कहा है तो मिलेगा ज़रूर। उन्हें ये बात बड़े देर में समझ आती है। कई बार लोग ऐसे फालतू बहुत कुछ बोल जाते हैं जो उम्मीद नहीं करते, बट इनका दिल इन छोटी छोटी बातों से दुख दुख सकता है या दुख ही जाता है। तो प्रोमिस के बड़े पक्के हैं, खुद भी जो प्रोमिस करते हैं पूरी पावर से उसको निभाते हैं। और ये लोग good in finance, good in management, management management करने में और फाइनेंस से फाइनेंस बनाने में, पैसे से पैसा, पैसे की कला में माहिर होते हैं। पैसे की सेविंग्स कर, करने में भी ये अच्छे होते हैं। इनके अंदर एक खास बात यह देखी गई है कि इंट्यूशन पावर सबसे ज़्यादा है, गजब की पावर है और कम उम्र, उम्र में ही जिम्मेदारियों को कितनी बखूबी से संभालते हैं। लेकिन नवंबर में पैदा हुए लोग अक्सर थोड़े से सुंदर खूबसूरत भी देखे गए हैं। दिल के खूबसूरत तो होते ही हैं ये लोग। अगर बात की जाए नवंबर में पैदा हुए लोगों की, तो यहाँ पर यह देखा गया कि अपने परिवार के लिए बहुत बेहतर करने की एक प्रिय इच्छा उनके मन में जन्म से ही होती है। अपनी माता जी के लिए, अपने पिताजी के लिए, अपने भाई बहनों के लिए यह करूंगा, इस तरह का ख्याल उनके मन में हमेशा रहता है। आप नवंबर में पैदा हुए हैं, आपने कितनी बातों से रिलेट किया? अगर आपको कोई भी बात अच्छी लगी, आप किसी भी बात से रिलेट किया, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करके बताएं। जो भी अच्छा लगता है, बुरा अच्छा जो भी हो आप बता दीजिए। इसके बाद बात करते हैं जिन लोगों का जन्म दिसंबर में हुआ, यानी कि दिसंबर मंथ में जन्मे लोग, ये लोग बहुत ही सेक्रेटिव एंड सेंसिटिव होते हैं। इन लोगों को अपना एक बड़ा बड़ा फ्रेंड सर्कल पसंद होता है। मेरा एक फ्रेंड सर्कल बहुत बड़ा हो, लेकिन उसे फ्रेंड सर्कल में सीक्रेट रहना, यानी कि सीक्रेटिव रहते हैं, अपनी बातें नहीं बताते, पर हर किसी की बात इनको जानना है। गलत चीज़ बिल्कुल पसंद नहीं आती या किसी भी गलत चीज़ को पसंद नहीं करते। यानी कि अगर इनको इनके साथ कोई गलत व्यवहार कर दे, ये तो बात अलग है। अगर किसी सामने यानी कि किसी दूसरे के साथ भी गलत व्यवहार हो रहा है, धोखा कोई किसी को दे रहा है, तो इनको यह बात पता चल गई तो यह वहां पर भी जाएंगे और उसी पर आवाज़ उठाएंगे। दूसरों के लिए यह सच के लिए लड़ते हैं। इन लोगों को मैंने बहुत देखा कि सच के लिए लड़ने के लिए हमेशा आगे रहते हैं, लोगों का भला करने के लिए आगे होते हैं। ये लोग बड़े इमोशनल होते हैं, जल्दी हर किसी पर बिलीव कर बैठते हैं। इस वजह से जब ये अडल्ट फुट की तरफ जा रहे होते हैं तो काफ़ी ज़्यादा धोखे वगैरह भी इनको मिलते हैं, यानी कि अडल्ट एज में इनको काफ़ी सारे धोखे वगैरह भी मिलते हैं। उसके बाद इनको अकल आ जाती है कि दुनिया संसार में कैसे लोग हैं। उसके बाद इनको बेवकूफ़ बनाना कठिन हो जाता है। ये लोग करियर को लेकर काफ़ी सिंसियर होते हैं और अपने करियर को हमेशा प्रायोरिटी पर भी प्रायोरिटी पर पहले रखते हैं।
प्यार को थोड़ा एकदम नीचे रख देंगे, करियर को ज़्यादा रखेंगे, फैमिली को भी कम नीचे रखे रख देंगे और करियर को आगे रखेंगे। सबसे ज़्यादा अपने करियर पर ध्यान देने की कोशिश करेंगे। तो यह था दिसंबर का एनालिसिस मेरी तरफ से। अगर आप लोगों को इनमें से आप कोई भी बात से रिलेट कर पा रहे हैं, कोई भी बात आपको एक्यूरेट लगती है, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिए। सो अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आती है, कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिए। कुछ भी अच्छा बुरा लगे सो कमेंट ज़रूर कीजिए। सो आज के लिए ये था मेरा आपके लिए सभी के लिए एनालिसिस, जनवरी से लेकर दिसंबर तक का सभी लोगों के लिए ये था आपका एनालिसिस। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको अगली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और अगर आप लोग मेरे से कंसल्टेशन चाहते हैं, यानी कि अगर आप पामिस्ट्री का कंसल्टेशन चाहते हैं, एस्ट्रोलॉजी कंसल्टेशन चाहते हैं, तो नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो इस नंबर पर आप जाकर मेरे से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। om namah shivay।